Hello friends, welcome back to my YouTube channel the Vani classes. इस वीडियो में हम एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करेंगे जो है OBJEVTIVITY VS SUBJECTIVITY। ये आपकी यूनिट फोर का टॉपिक है, सब्जेक्ट Assessment for learning का। ठीक है, OBJEVTIVITY में होंगे जो भी आपके Objective type test होते हैं और subjectivity यानी कि जो भी Essay type test होते हैं आपके। ठीक है, तो इन दोनों में डिफरेंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड्स, मैंने इस सब्जेक्ट की Playlist बनाई है, वहाँ पर बहुत सारी वीडियोज़ हैं, तो आप उन वीडियोज़ को देख सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप मुझे टेलीग्राम में भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर मैं आपको लिंक दे देती हूँ या फिर आपको वहाँ पर पीडीएफ भी मिल जाएंगी कुछ टॉपिक्स की। ओके, तो चलिए स्टार्ट करेंगे डिफरेंस से। सो, जो हमारे Objective type test होते हैं, आपने देखा होगा उसमें बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं as compare to Essay type test. जैसे आपके टेट के एग्जाम है, जैसे अगर आपने एच पी टेट दिया होगा तो उसमें 150 क्वेश्चंस आते हैं, तो वो क्या है, एक Objective type test है। और दूसरे होते हैं हमारे सब्जेक्टिव टाइप टेस्ट, जैसे टेस्ट या फिर जैसे एग्जाम आप अपने बीएड में देते हो। ठीक है, तो ये क्या हुए हमारे Essay type test. और ये जो क्वेश्चंस हैं ये कम नंबर में पूछे जाते हैं, जनरली पाँच से छः क्वेश्चंस होते हैं। जैसे अगर आपका बीएड का ही हम मान के चलें तो चार क्वेश्चंस जो होते हैं वो आपको Essay टाइप क्वेश्चन करने होते हैं, जबकि जो आपके शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस होते हैं वो आपको आठ करने होते हैं। तो ये आगे हमारे Essay type test जिसमें कम क्वेश्चंस होते हैं और Objective type test में ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं। सेकेंड डिफरेंस आता है हमारा कि जो Objective type test होते हैं हमारे, उसके आंसर्स छोटे होते हैं, आंसर्स आर शॉर्ट। जैसे आपकी एमसीक्यूज होते हैं, आपके फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं, वो सारे Objective टाइप में आते हैं, तो उनमें आंसर्स छोटे होते हैं। जबकि जो Essay टाइप है उसमें आंसर्स बहुत लंबे लंबे होते हैं। जैसे जैसे आप बीएड में सिक्सटीन मार्क्स का क्वेश्चन करते हैं तो आपको लगभग आठ पेजेस फिल करने पड़ते हैं, तो आंसर्स बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा questions are answered in short time. आप शॉर्ट टाइम में क्वेश्चंस को आंसर कर सकते हो क्योंकि आपको टिक करना होता है, फिर वन वर्ड आंसर वहाँ पर होते हैं। जबकि Essay type test में जो क्वेश्चंस होते हैं उनके आंसर्स बहुत ही ज़्यादा लंबे होते हैं और उनमें ज़्यादा टाइम लगता है लिखने में। Next difference, it takes long time to frame questions in objective type. जो हमारे Objective टाइप होते हैं उसमें हमें जो क्वेश्चन पेपर होता है, फिर जो क्वेश्चंस होते हैं उनको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि इसमें पूरा सिलेबस कवर किया जाता है। जबकि जो हमारे Essay टाइप क्वेश्चंस हैं उसमें कम टाइम लगता है हमें क्वेश्चंस को फ्रेम करने में, क्वेश्चन पेपर को बनाने में। ओके, नेक्स्ट आता है हमारा entire questions can be covered. जो हमारा पूरा सिलेबस होता है उसको हम कवर कर सकते हैं Objective type test से।
बट जो Essay type test है उसमें ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आप देखो आपकी पूरी बुक है उसमें से आपको सिर्फ चार क्वेश्चंस ही करने होते हैं और आपको आठ क्वेश्चंस आते हैं, आठ में से चार करने होते हैं, तो पूरा सिलेबस कवर नहीं होता है वहाँ पर, है ना। Next one, printing cost is more. अब देखो प्रिंटिंग कॉस्ट ज़्यादा होगी क्योंकि अगर आपके सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन हैं तो उसमें कितने सारे पेजेस लगेंगे, जबकि जो एसे टाइप है उसमें क्वेश्चंस कम है तो प्रिंटिंग कॉस्ट भी कम होगी क्योंकि उसमें पेजेस भी कम होंगे, है ना। कुछ और डिफरेंस भी हैं, जैसे जो Objective type test है वो स्पेसिफिक होते हैं, नैरो होते हैं और डेफिनेट होते हैं। उसके जो भी क्वेश्चंस होते हैं पर्टिकुलर क्वेश्चंस उठाए जाते हैं, है ना। जबकि जो subjectivity है इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं वो बहुत ब्रॉड होते हैं, इनडेफिनेट होते हैं और जनरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Eighth difference is students find difficult to prepare. बच्चों को डिफ़िकल्टी हो जाती है प्रिपरेशन के लिए क्योंकि सिलेबस इतना वास्ट होता है, हम गेस भी नहीं कर पाते हैं कि कहाँ से क्वेश्चन आएगा कई बार, सो मुश्किल आती है। जबकि जो subjectivity है तो ये थोड़ा सा ईजियर होता है as compare to objective type test, क्योंकि आपको प्रिपेयर करना ईजी हो जाता है, क्वेश्चंस आपको कम आते हैं, जो सिलेबस है उसी में से पूछा जाता है। नेक्स्ट आता है there is more scope of guessing answer. जो objectivity है उसमें आप आंसर्स को गेस कर सकते हो, क्योंकि अगर आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आपने एक सही टिक करना है तो आप गेस कर सकते हो। बल्कि subjectivity में ऐसा पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि इतने लंबे लंबे क्वेश्चंस को आप गेस नहीं कर सकते हो, है ना। Next one, they are time savers. Time save होता है Objective टाइप क्वेश्चंस में, आपको सिर्फ एक आंसर लिखना होता है, जबकि जो एसे टाइप है वो टाइम कंज्यूमिंग है, कितना ज़्यादा टाइम लग जाता है हमें एक ही क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में। Next one, copying cheating scopes are enough in this type of test. जो चीटिंग का स्कोप है वो ज़्यादा होता है Objective type test में क्योंकि एक दूसरे से बच्चे पूछ लेते हैं। Essay type test में डिफिकल्ट होता है चीटिंग करना क्योंकि इतने लंबे लंबे पेजेस बच्चा चीट करके नहीं लिख पाता है। Next one, only one correct answer, सिर्फ एक ही करेक्ट आंसर होता है Objective type test में। जबकि जो Essay type test हैं उसमें अलग-अलग तरह के रिस्पॉन्सेज हो सकते हैं, अलग-अलग आंसर्स होते हैं, एक ही क्वेश्चन के अलग-अलग पॉइंट होते हैं और फिर उनको इलेबोरेट करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये छोटी सी वीडियो कंप्लीट होती है objectivity and subjectivity की। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care.